नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम कुमार गौरव और मैं आपका VAP STUDY POINT channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि यहां पर REASONING की क्लास आपकी चल रही है और REASONING की क्लास में आपके जो एक चैप्टर अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ है वो कंप्लीट हो चुका है और CODING DECODING के हमने आपको नंबर CODING, लेटर CODING और मिक्स CODING के हमने तीन टाइप आपको बताए थे। उसी में से आपको ये क्वेश्चन आपके निकालने थे। तो पिछली क्लास में हमने आपको लेटर CODING कराया था। लेटर CODING जिसमें आपके सात पैटर्न आते हैं, ठीक है। सात पैटर्न वो आपके backward, forward pattern, reverse pattern और आपका जो क्रॉस पैटर्न, ठीक है, तीन पैटर्न आपके ये हो गए। उसके बाद पोजीशन बेस्ड पैटर्न और अपोजिट लेटर पैटर्न और कॉमन पैटर्न, ठीक है, और लास्ट था आपका अमान्य पैटर्न या इलॉजिकल पैटर्न। तो ये सात पैटर्न हमने पिछली क्लास में आपकी करा दिए थे। उसके बाद जो हमारा आज का टॉपिक होगा वो नंबर CODING से होगा, ठीक है, क्योंकि लेटर CODING हमने आपका कंप्लीट करा दिया। अब नंबर CODING हम आज की क्लास में कंप्लीट कर लेंगे और हो सकता है अगर टाइम बचता है तो हम मिक्स CODING को भी आज ही आपका कंप्लीट करा देंगे, जिससे कि ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। जो नंबर CODING है, नंबर CODING में मैंने आपको बताया था कि इसमें आपके दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं और टाइप वन में आपके ये छः तरह के क्वेश्चन इस तरीके से आ जाते हैं, सभी आप जानते हैं, ठीक है। देखिए, सबसे पहले तो आपको जो भी CODING दी जाएगी, जो भी नंबर दिया जाएगा, उसको आपको देखना कैसे है। पहले तो क्वेश्चन आप देखिए, क्वेश्चन आपका इस तरीके से आएगा, जैसे सेड की CODING 24 है और एस एच ई शी की CODING 32 है, तो आपको कैट की CODING निकालनी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ देखिए, आप जो आपका अक्षर है, लेटर है, उसको आप ऐड कर दीजिए तो आपकी CODING निकल के आ जाएगी, ठीक है। और अगर नहीं निकल के आती है तो आप उसमें किसी नंबर की मल्टीप्लाई कीजिए, तब निकल के आ जाएगी। तब भी निकल के नहीं आती है तो आप किसी नंबर से डिवाइड कीजिए, तब निकल के आ जाएगी। अगर तब भी नहीं आती है तो आप अपोजिट लेटर लीजिए, अपोजिट लेटर लेने के बाद उसको आप ऐड कीजिए, तब आपकी CODING आएगी। और अगर तब भी नहीं आती है तो अपोजिट लेटर को ऐड कीजिए और उसके बाद किसी नंबर से मल्टीप्लाई कीजिए, और अगर तब भी नहीं आती है तो आप डिवाइड करके देखिए, ठीक है। तो ये छः आपके टाइप हैं। इन छः तरीके से आप अपने क्वेश्चन में ये सारी छः की छः ट्रिक लगा सकते हैं, जिससे कि आपका जो नंबर CODING है उसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इन छः से बाहर नहीं जाएगा। चलिए, हमने तीन क्वेश्चन लिए हैं अभी, उसके बाद आगे लेंगे। तो पहले हम क्या करते हैं, अपना जो लेटर है उसकी नंबरिंग कर लेते हैं। जैसे आपका एस है तो एस हो जाएगा आपका 19 नंबर पे, ए आपका एक नंबर पे, डी आपका चार नंबर पे, ठीक है। ये एस आपका 19 नंबर पे, एच आपका आठ नंबर पे और ई आपका पाँच नंबर पे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऐड करके देखते हैं। ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 19 और एक 20 और 20 4 24, ठीक है, ऐड करके आ गया। अब इसको ऐड करेंगे, ये हो गया आठ और पाँच तेरह, तेरह और उन्नीस और ये आपका हो जाएगा थर्टी टू, यानी ऐड करके आपका कितना हो गया थर्टी टू, उन्नीस आठ और पाँच बत्तीस हो गया, यानी आपका ऐड करके कोडिंग बन रही है। जब ऐड करके कोडिंग बन रही है तो अब आगे क्या करना है, कैट की कोडिंग आपको कैसे निकालनी है। कैट की कोडिंग निकालने के लिए क्या करेंगे, आप नंबरिंग करेंगे, ये थ्री वन और ये ट्वेंटी, ठीक है। इन सभी को आप जोड़ दीजिए, सम निकालिए, ट्वेंटी और वन ट्वेंटी वन और थ्री ट्वेंटी फोर, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर। तो कैट की जो कोडिंग हो गई वो कितनी हो गई ट्वेंटी फोर। ये इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐड करके आपका इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद हेयर देखते हैं। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट को मैं रफ कर देता हूँ, उसके बाद सेकंड क्वेश्चन करते हैं। हेयर के जो अक्षर हैं, लेटर हैं, उनकी नंबरिंग कीजिए। ये एच नंबर आठ पे हो जाएगा, ए नंबर एक पे हो जाएगा, ये आई जो है आपका नंबर नौ पे हो जाएगा, आर नंबर अट्ठारह पे हो जाएगा, ठीक है। डी हो जाएगा आपका नंबर चार, ये नंबर पाँच, नंबर पाँच और पी हो जाएगा नंबर सोलह पर। अब सबसे पहले क्या करना है आपको, ये जो आपके पास फॉर्मूले हैं इनको लगाइए और देखिए आपकी कोडिंग कहाँ से या कैसे बन रही है, ऐड करके बन रही है या ऐड करके किसी नंबर से मल्टीप्लाई करके बन रही है या किसी नंबर से डिवाइड करके, या अपोजिट लेटर ऐड करके या उसमें मल्टीप्लाई करके या डिवाइड करके, ठीक है। तो अब आप करेंगे कि जो भी आपका लेटर है उसके जो नंबर हैं उनको ऐड कीजिए। ये आठ और एक नौ, नौ और नौ अट्ठारह और अट्ठारह अट्ठारह छत्तीस, तो ये हो गया आपका थर्टी सिक्स, ठीक है। इधर आपकी जो कोडिंग है सेवेंटी टू है, थर्टी सिक्स में अगर आप टू की मल्टीप्लाई कर देते हैं तो कितना हो जाता है, सेवेंटी टू हो जाता है। चलिए हमने दो की मल्टीप्लाई कर दिया, अब क्या नीचे भी दो की मल्टीप्लाई करके साठ बन रहे हैं, तो ये चार पाँच नौ, नौ पाँच चौदह, चौदह और सोलह कितने हो जाएंगे, तीस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तीस में भी अगर आप दो की मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना बन जाता है, साठ बन जाता है। यानी आपको किसकी मल्टीप्लाई करनी है, दो की मल्टीप्लाई करनी है लेटर के नंबर में ऐड करके, ठीक है। अब मोहन है, मोहन में जो एम आपका हो जाएगा वो एम हो जाएगा नंबर तेरह पर, ओ हो जाएगा आपका पंद्रह पर, एच हो जाएगा आठ पर, ए हो जाएगा एक पर और एन हो जाएगा चौदह पर, ठीक है। चलिए इन सभी को आप जोड़ लीजिए, सम निकाल लीजिए, चौदह और एक पंद्रह, ये चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह पंद्रह तीस, तीस और तेरह फोर्टी थ्री, और ये आठ इसमें जोड़ देंगे आप तो ये ग्यारह और एक इधर फिफ्टी वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये फिफ्टी वन हो गया, फिफ्टी वन में दो की मल्टीप्लाई करेंगे आप तो ये दो एकम दो और दो पंजे दस, तो आपकी जो कोडिंग हो गई मोहन की वो हो गई वन जीरो टू या एक सौ दो।
सेकंड वाला आपका हो गया, फर्स्ट वाला भी आपका हो गया। यानी आपको करना क्या है, आपको जो भी कोडिंग देगा उसमें नंबरिंग करेंगे और उनको जोड़ देंगे, सम निकाल लेंगे, ऐड कर लेंगे तो आपकी कोडिंग आ जाएगी। दूसरे में क्या करना है, किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर देनी है। आपने दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपका आंसर आ गया, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, मैं सेकंड को रफ कर देता हूँ। देखिए ई की कोडिंग होती है पाँच, एच आठ, ओ पंद्रह, टी बीस, ई पाँच, एल बारह, ठीक है। यहाँ पे अकेला ई है और ई से ही आपका पाँच बन रहा है, तो इसको कैसे सॉल्व करें अभी हमें नहीं पता किस तरीके से सॉल्व होगा, बट हम होटल को देख लेते हैं। अगर होटल से हमारा कुछ होता है तो ई से भी हो जाएगा। आप इन सबको जोड़ लीजिए, जब आप इनका सम निकालेंगे तो आप देखिए ये पंद्रह और पाँच बीस हो जाएगा, बीस और बीस चालीस हो जाएगा, चालीस बारह और आठ कितना होता है, बारह और आठ होता है बीस, चालीस और बीस साठ हो जाएगा, ठीक है। हमारी जो कोडिंग है वो बारह है, अब हमारा जो आया है साठ आया। अब इन आप इनको देखिए, एक दो तीन चार पाँच, होटल में पाँच अक्षर हैं या पाँच लेटर हैं, तो आप क्या करेंगे, पाँच से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा बारह पंजे साठ, आपका बारह आ गया। ई पे आते हैं, ई आपका जो आया है पाँच आया है, क्योंकि और कुछ नहीं है तो आप पाँच ही रखेंगे। अब ई जो सिर्फ अकेला है तो आप पाँच को एक से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो आपका जो है मेथड सेट हो गया है। आपको करना क्या है, जो भी है आपका नंबर है, लेटर है, उनको ऐड करेंगे, ऐड करके आप उसको डिवाइड करेंगे। और डिवाइड आपने किससे किया, डिवाइड आपने नंबर से किया, ठीक है ना, टोटल नंबर से, टोटल नंबर से आपने डिवाइड किया। टोटल नंबर से डिवाइड करने के बाद आपके पास जो है कोडिंग आ गई है। इसी तरीके से आप आगे चलिए, ये एल जो है नंबर बारह पे होता है, ये एक पे होता है, ये तेरह और ये दो, इन सबको आप जोड़ लीजिए तो बारह और एक तेरह, तेरह और तेरह छब्बीस, छब्बीस और दो अट्ठाईस, ठीक है। और अट्ठाईस को फिर आप डिवाइड करेंगे एक दो तीन चार, चार से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये चार से जब आप डिवाइड करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस होता है, तो आपके लैम्प की कोडिंग कितनी हो गई, सात हो गई। तो आपके तीन टाइप के क्वेश्चन हो गए हैं, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। आप इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार मैंने आपका यहाँ पर नोट किया है, ठीक है। ये ऑपोजिट लेटर से होगा। ऑपोजिट लेटर से कैसे होगा, देखिए जैसे टी और ओ है उसकी कोडिंग दी है आपको नाइन वन, एच ई इसकी कोडिंग दी है चौदह, तो एम वाई की कोडिंग निकालनी है। आप सबसे पहले क्या करेंगे, इनकी नंबरिंग करेंगे, फिर इनको ऐड करेंगे और तब जाके सॉल्व करेंगे, फिर आपकी कोडिंग नहीं आएगी। तो वो टाइम मैं आपका वेस्ट ना करते हुए डायरेक्ट ही क्वेश्चन करा देता हूँ। इस तरीके से अगर क्वेश्चन इन तीन तरीके से नहीं निकलता है, तो चौथा आपका टाइप ये होता है कि जो टी है और ये ओ है, ठीक है। आप इनका अपोजिट लेटर लिख लीजिए। अपोजिट लेटर कैसे निकालते हैं? जी के साथ क्या और टी के साथ जी आता है, जी टी रोड, ओ के साथ एल आता है, ठीक है। उसके बाद एच का देखिए और ई का देखिए, एच के साथ एस आता है और ई के साथ वी आता है, ठीक है। इन सब की नंबरिंग कीजिए। जी का नंबर हो जाएगा सात, एल का हो जाएगा बारह, ये एस है आपका और एस का हो जाएगा उन्नीस, वी का हो जाएगा बाईस। आपको करना क्या है, अब बारह और सात का सम निकालिए, ये कितना हो जाएगा उन्नीस, ठीक है। उन्नीस को आप उल्टा लिख दीजिए, उन्नीस को जब आप उल्टा लिखेंगे नौ को पहले लिख दीजिए, एक को बाद में लिख दीजिए। तो देखिए टी ओ की कोडिंग नाइन वन आई है, टी ओ, टी ओ की कोडिंग नाइन वन इस तरीके से बनी है, ठीक है। यानी आपने सबसे पहले क्या लिया, इनका अपोजिट लेटर लिया, टी का जी लिया और ओ का एल लिया, जी टी रोड और लव, ठीक है। जी का जो नंबर आपने लिखा सात, एल का नंबर आपने लिखा बारह, दोनों का सम किया हो गया उन्नीस। फिर इन दोनों को आपने उल्टा कर दिया, ठीक है, लास्ट वाले को पहले और पहले वाले को लास्ट में आपने कर दिया, तो ये आपकी कोडिंग आई। अब ये वाला जो फॉर्मूला हम इसमें भी लगा के देखते हैं क्या इसमें भी बैठेगा। उन्नीस और बाईस का आप जब सम निकालेंगे तो नौ और दो ग्यारह और दो और एक तीन और एक चार, ये हो गया आपका फोर्टी वन। अब इसको उल्टा कर देंगे, वन को पहले और फोर को बाद में। देखिए एच ई की कोडिंग आ गई है ना वन फोर। इसी तरीके से किसकी कोडिंग निकालनी है, इसी तरीके से एम और वाई की निकालनी है। एम की जो होती है, एम से एन आता है और वाई की जो होती है बी आता है, वाई आता है ना, बी वाई, ठीक है। अब एन का जो नंबर होता है वो होता है चौदह नंबर और बी का जो होता है वो होता है दो। दोनों का सम चौदह और दो सोलह और इन दोनों का उल्टा करके लिखेंगे तो सिक्सटी वन। तो माई की जो कोडिंग हो जाएगी वो हो जाएगी सिक्स वन, ये आपका आंसर आ जाएगा। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा, इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। और अभी तक हमने ऐड और ऐड करके उसमें किसी नंबर की मल्टीप्लाई करते हैं, ऐड करके किसी नंबर से डिवाइड करते हैं, टोटल नंबर हो सकता है, ठीक है, या कुछ भी हो सकता है। उसके बाद अपोजिट लेटर ऐड करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ये भी मैंने आपको करा दिया। अपोजिट लेटर को ऐड करके उसमें किसी नंबर की मल्टीप्लाई, ये क्वेश्चन देखिए ज़रा, ये टी और ओ है, टी और ओ, ठीक है, इनके अपोजिट लेटर मैंने आपको बता दिए थे। क्वेश्चन आपका जो मैंने क्वेश्चन नंबर फोर कराया था उसी की तरह है, लेकिन इसकी जो कोडिंग है वो चेंज हो गई है। अब इसकी कोडिंग ही आपको देखना है। टी का जो ऑपोजिट होता है वो होता है जी, जी टी रोड होता है, ठीक है। ओ का होता है आपका एल, जी नंबर सात पे होता है, एल नंबर बारह पे होता है। दोनों का सम कितना हो जाएगा, सात और दो नौ और एक उन्नीस। अब उन्नीस आपका हो गया, कोडिंग है आपकी अड़तीस, यानी आपने उन्नीस में दो की मल्टीप्लाई कर दिया तो हो गया आपका अड़तीस, थर्टी एट, ठीक है। आपको क्या करना है, एच ई को भी आप इसी तरीके से सॉल्व करके देख लीजिए।
ये एच और ये ई। एच का जो अपोजिट लेटर हो जाएगा वो एस हो जाएगा, हाई स्कूल, और ई का हो जाएगा वी, इवनिंग. एस नंबर 19 पर होगा और वी नंबर 22 पर होगा, ठीक है। दोनों का सम निकालिए, जब आप सम निकालेंगे 9 और 2 11, इधर आ जाएगा ये 41। आपको 82 लेके आना है, 41 में 2 की मल्टीप्लाई कीजिए तो ये 2 और ये 8। आपको समझ में आ गया होगा कि आपको जो भी लेटर देगा उसका ऑपोजिट लेटर निकालना है, उसका सम करना है और सम निकाल के किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देनी है, आपका आंसर आ जाएगा। आपको माई की कोडिंग निकालनी है, एम और वाई। एम का जो होता है ऑपोजिट लेटर एन होता है और वाई का जो होता है बी होता है, ठीक है। एन नंबर 14 पे होता है और बी नंबर 2 पे होता है। दोनों का सम 14 और 2 16, 16 में 2 की मल्टीप्लाई करेंगे तो 16 दूनी बत्तीस, थर्टी टू आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 आपका हो गया है। इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन करने होते हैं, ठीक है। इसी तरीके से डिवाइड का आ जाएगा और डिवाइड का भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आपको क्वेश्चन दे दिया, उसका ऑपोजिट लेटर आपको निकालना है, ठीक है। निकालने के बाद ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद आप ये क्वेश्चन नंबर 5 इसको नोट कर लीजिए। मैं इसी में से आपको क्वेश्चन नंबर 6 का एक एग्जाम्पल करा देता हूँ, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लीजिए, फिर मैं इसको आगे कराता हूँ। प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 6 स्क्रीन पर है, आप इसको देख लीजिए एक बार, ठीक है। ऑपोजिट लेटर को ऐड करके उसमें किसी नंबर की मल्टीप्लाई, ये क्वेश्चन नंबर 5 में कर लिया। अब क्वेश्चन नंबर 6 है जिसमें हमें डिवाइड करना होता है। क्वेश्चन नंबर 6, एच और एल की जो कोडिंग है वो आपको 17 दी गई है, एम के की कोडिंग 15 है, तो के एम की कोडिंग आपको बतानी है, ठीक है। यहाँ से आपको कुछ भी दे सकता है, के एम निकाल लीजिए, के जी निकाल लीजिए, एल ओ निकाल लीजिए, ओ सॉरी एल यू निकाल लीजिए, ठीक है। आप किसी नंबर की भी, किसी अक्षर, किसी लेटर की भी कोडिंग निकाल सकते हैं। तो पहले आप सोल्व कीजिए, ये आपको एच और ये एल दिया है। ऑपोजिट लेटर एच का क्या होता है, एस, और एल का क्या होता है, ओ। एस होता है नंबर 19 पे और ओ होता है नंबर 15 पे। दोनों का सम निकालेंगे कितना हो जाएगा, 9 और 5 14, और इधर एक कैरी लेंगे तो ये 34 हो जाएगा। आपकी जो कोडिंग है वो कितनी है, वो है 17। आप क्या करेंगे, इसको 2 से डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा 17, ठीक है बच्चों। अब हम देखते हैं एम और के। एम मोदी नगर या नरेंद्र मोदी, ये कानपुर, ठीक है। एन जो होता है नंबर 14 पर और पी जो होता है नंबर 16 पर, दोनों का सम 6 और 4 10 और ये 30 हो जाएगा। आपको 15 लेकर आना है, 2 से डिवाइड, जो हमारा फॉर्मूला है 15 आ गया। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। अब आपको क्या करना है, के एम की कोडिंग निकालनी है या के जी की निकालनी है या एल यू की निकालनी है। आपको इनका अपोजिट लेटर लेना है। अपोजिट लेटर लेने के बाद उनकी नंबरिंग करनी है, उनका सम निकालना है और उसको 2 से डिवाइड करना है, आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका हो गया। चलिए अब हम लेते हैं किसको, हम लेते हैं पहले के और एम को, ठीक है। के कानपुर, एम मोदी नगर। पी जो होता है नंबर 16 पे होता है, एन नंबर 14 पे होता है, और दोनों हो जाएंगे ये 30, और 30 को 2 से डिवाइड करोगे कितना हो जाएगा 15। ये हो गया आपका 15। के एम और के एम, यानी क्वेश्चन में ही था, बस उल्टा ही तो लिखा हुआ था। आपको सिर्फ सॉल्व करना है या सॉल्व किए बिना भी आप इसको लिख सकते हैं, आपकी प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए उसके बाद के जी की निकालते हैं। के के लिए आपका हो जाएगा पी, और जी के लिए आपको मैं नीचे सॉल्व कर देता हूँ, यहाँ से इसको रफ करके। जी के लिए हो जाएगा जी टी, और टी होता है नंबर 20 पर, दोनों का सम निकालेंगे, ये हो जाएगा 6 और ये हो जाएगा 3, इसको 2 से डिवाइड करेंगे, ये हो जाएगा आपका 18। तो के जी की जो कोडिंग हो गई वो कितनी हो गई 18। अब आप एल यू की कोडिंग निकाल लीजिए, नीचे से रफ कर देते हैं, ये एल और ये यू। अच्छा, एल की जो अपोजिट लेटर होता है ओ होता है, और यू का जो अपोजिट लेटर होता है एफ यू, ठीक है ना। तो आपका एल का अपोजिट लेटर ओ हो गया और यू का आपका एफ हो गया। दोनों की नंबरिंग कीजिए। ओ जो होता है आपका नंबर 15 पे होता है और एफ जो होता है नंबर 6 पर होता है, ठीक है। दोनों को आप पहले ऐड करेंगे, 6 और 5 11 और ये 21, 21 को 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, आपका आंसर इक्कीस बटे दो ही लगा दीजिए, ठीक है। ऑप्शन पे डिपेंड करता है, अगर ऑप्शन में पॉइंट में आता है तो आप इसको डिवाइड कर सकते हैं, वरना आपका आंसर इसी तरीके से आ जाएगा। तो ये आपके जो नंबर कोडिंग के फर्स्ट टाइप के क्वेश्चन थे, मैंने आपको सभी करा दिए हैं। अब सेकंड टाइप के क्वेश्चन देख लेते हैं, वो थोड़े से इनसे अलग आ जाते हैं, ठीक है, तो वो भी हम आपको सिखा देते हैं। चलिए इसको नोट कर लीजिए ज़रा। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन मैंने टाइप 2 के आपको स्क्रीन के सामने लिख दिए हैं, तो आप ज़रा इनको एक बार देख लीजिए। वर्क की कोडिंग 5692 है, तो लव की कोडिंग आपको बतानी है। वर्क की कोडिंग 4 12 9 16 है, तो डन की कोडिंग आपको बतानी है। रिक्वेस्ट की कोडिंग 6 ये S two R five two T U है, तो एसिड की कोडिंग आपको बतानी है, ठीक है। ये टाइप 2 है नंबर कोडिंग का, और इसके बाद मिक्स कोडिंग आपको पढ़ना है। आप ज़रा समझिए किस तरीके से करना है। क्वेश्चन को इजी बनाने के लिए सबसे पहले आप लेटर पे नंबरिंग करते हैं, नंबर डालते हैं। डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री पे होता है, ओ आपका 15 पे होता है, ये जो आर है आपका ये 18 पे होता है, और के आपका 11 पे होता है, ठीक है।
अब आप ज़रा ध्यान से देखिए कि क्या नज़र आ रहा है आपको। आप देखते हैं कि ये 23 है, यानी आप 2 और 3 का सम निकालें तो कितना हो जाता है 5। यानी आपको ये W की कोडिंग थी 23 और 23 का सिंगल लेटर आपने ऐड कर दिया तो आपके पास कोडिंग आ गई। 2 और 3 का सम 5 हो जाएगा। फिर आप O क्या देखेंगे 15, यानी 1 प्लस फाइव कितना हो जाएगा 6, कोडिंग 6 ही है। आर का है 18, यानी 1 प्लस एट ये हो जाएगा 9, 9 ही है। के का है 11, 1 प्लस 1 ये हो जाएगा 2, ठीक है। तो के का आपका हो जाएगा 2। आपको समझ में आ गया है। अब आगे क्या करना है आपको, आगे के लिए सबसे पहले आप नंबर लिखेंगे, एल का 12, ओ का 15, वी का हो जाएगा आपका 22 और ई का हो जाएगा 5, ठीक है। वी का 22 और ई का 5। अब आपको क्या करना है, इसी तरीके से आपको सम निकालना है। 2 और 1 3, 5 और 1 6, 2 और 2 4 और ये 5 का 5 ऐसे ही आपका रहेगा। ये आपका कोडिंग हो गया लव का, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका कंप्लीट हो गया। इस तरीके से क्वेश्चन आपका आ सकता है, आप समझ गए होंगे इसको, आप इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड हम करते हैं। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप इसका। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। वर्क की कोडिंग 4, 12, 9, 16 है, तो डन की कोडिंग बतानी है। सबसे पहले आप क्या करते हैं, आप नंबरिंग करते हैं। नंबरिंग करते हैं तो आपका हो जाएगा ये 23, ये 15, ये आपका हो जाएगा 18 और ये हो जाएगा आपका 11। आप देखते हैं कि किसी भी तरीके से नंबर नहीं बन रहा है, ये सेकंड टाइप में है टाइप का, ठीक है। तो आप कीजिए नीचे 4, 4 किस नंबर पे होता है, किस अक्षर को डिनोट करता है, ये डी को करता है। 12 किसको करता है, ये एल को करता है, ये 9 आई को करता है और जो 16 होता है वो पी को करता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको नोट करनी है। अब इनको ध्यान में रखिए और देखिए ज़रा, डी से डब्ल्यू बन रहा है, दूध वाला अपोजिट लेटर है। एल से ओ बन रहा है, लव, ये भी अपोजिट लेटर है। आई से R Indian railway opposite letter और पी से के कानपुर, ये भी अपोजिट लेटर है। तो बस आपको कुछ नहीं करना है। अगर लेटर में आंसर आपसे पूछता है तो डी से डब्ल्यू दूध वाला, ओ से एल और ये एन से एम हो जाएगा और ई से वी हो जाएगा। और अगर आपका नंबर्स में आंसर पूछता है तो डब्ल्यू को 23, एल को 12, एम को 13 और वी को 22। ये लीजिए, इस तरीके से आप अपना क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड इस टाइप से आपका आएगा, ऑपोजिट लेटर से ही आपका आएगा, ठीक है। इसको रफ कर देते हैं, आप नोट कर लीजिए या स्क्रीनशॉट लेना चाहें ले लीजिए। चलिए मैं इसको रफ करता हूँ, उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं।
क्वेश्चन नंबर तीन है आपका रिक्वेस्ट और एसिड। अच्छा, इसके लिए आपको क्या समझना होगा? इसके लिए आपको समझना होगा जो अंग्रेजी वर्णमाला या इंग्लिश अल्फ़ाबेट जो होती है उसमें वोवेल्स और कॉन्सोनेंट होते हैं, ठीक है ना। आप जानते हैं कि ए से लेके जेड तक टोटल 26 लेटर होते हैं, जिसमें से 5 आपके क्या होते हैं, वोवेल्स होते हैं, और 21 आपके क्या होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं, ठीक है ना। तो वोवेल्स और कॉन्सोनेंट, ठीक है। अब इनको ध्यान में रखिए ज़रा, ये वोवेल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो होते हैं ए, ई, आई, ओ और यू, ये पांच होते हैं। अब इन पांच से ही ये क्वेश्चन आपका सॉल्व होगा। अब देखिए जो नंबर वाले हैं उनको आप ये दो नंबर, ये पाँच नंबर, ये दो नंबर, ठीक है। अच्छा, ए ई आई ओ यू, अगर आप देखें ए ई आई ओ you, number एक पर ए है, नंबर दो पर ई है, नंबर तीन पर आई है और नंबर चार पर ओ है, नंबर पाँच पर यू है। यानी जो वोवेल्स हैं उनकी नंबरिंग मैंने आपकी कर दी है, आप इनको ज़रा समझ गए होंगे। उसके बाद आगे चलते हैं। आर में अगर आप एक प्लस कर दें तो आर से एस बनता है, क्यू में अगर आप एक प्लस कर दें तो क्यू से आर बनता है, एस में अगर एक प्लस कर दें तो एस से टी बनता है और टी में अगर एक प्लस कर दें तो टी से आपका यू बनता है। यानी जो आपके लेटर हैं उसमें तो वन प्लस करना है और जो आपके वोवेल्स हैं ये इसमें रिक्वेस्ट में वोवेल्स कितने हैं, तीन, ई, ई और यू, ये तीन ही तो वोवेल्स हैं, ठीक है। और इन तीनों में आपको नंबरिंग दी है और इस नंबरिंग को देखिए, ई दो नंबर पे है, ई दो नंबर पे है, यू पाँच नंबर पे है, यू पाँच नंबर पे है और ई दो नंबर पे है, है ना, ई दो नंबर पे। तो और बाकी में वन प्लस किया हुआ है। अब आप ज़रा इसमें देखिए, इसमें वोवेल्स कौन सा है, ए हो जाएगा, आई हो जाएगा, बाकी तो कुछ नहीं है। अच्छा, ए कौन से नंबर पे है, ए एक नंबर पे है, तो ए की कोडिंग हो जाएगी एक। सी, सी में क्या करना है, वन प्लस करना है, सी में तो आप वन प्लस करेंगे तो सी से क्या हो जाएगा, डी। आई आपका वोवेल्स है और आई कौन से नंबर पे है, तीसरे नंबर पे है। डी में आपको वन प्लस करना है तो डी से क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। तो ये आपकी कोडिंग हो गई एसिड की। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, आप इसको नोट कर लीजिए। टाइप सेकंड भी हमने करा दिया है, इससे रिलेटेड और ज़्यादा क्वेश्चन आपसे नहीं पूछता है, आप इतना ही इसको रिवाइज कर लीजिएगा। इसके बाद हम मिक्स्ड CODING करते हैं, इसको नोट कीजिए ज़रा। चलिए, मिक्स्ड CODING के क्वेश्चन मैंने आपको लिख दिए हैं, ठीक है। आपका जो क्वेश्चन आएगा वो इस तरीके से आता है, जैसे गो टू स्कूल, CODING दे दिया मी सा और का, गो देयर वेयर सा की ना और टू वेयर आर यानी मी ना लो। ये आपको इसी तरीके से देता है, ये इनका कोई अर्थ नहीं होता है, ठीक है। इधर भी कोई अर्थ नहीं होता, आपको सिर्फ एक ऐसा क्वेश्चन दे देगा कि ये पैराग्राफ टाइप आपको दे देगा, यहाँ से आपके दो क्वेश्चन पूछ लिए हैं, ठीक है, और इनका आंसर आपसे पूछा जाता है। तो आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने के बाद ये जो दो क्वेश्चन है इनका आंसर आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो चलिए पहले हम इसको ही सॉल्व करना सीखते हैं, ये किस तरीके से होते हैं। ये फर्स्ट और सेकंड रो को आप कंपेयर कीजिए। कंपेयर किस तरीके से करना है आप ये देखिए, इन दोनों में कॉमन क्या है, गो टू स्कूल और गो देयर वेयर, यानी ये जो गो है ये इन दोनों में कॉमन हो जाएगा, सेम हो जाएगा, ठीक है ना। इन दोनों में गो आपका कॉमन है। अब आ जाइए यहाँ पर इनके सामने, इन दोनों में क्या कॉमन है, मी सा का और सा की ना, ये सा जो है ये कॉमन हो जाएगा। यानी आप कह सकते हैं कि जो गो है उसकी कोडिंग क्या हो जाएगी, सा हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट को थर्ड से कंपेयर कीजिए, go to school to where are, तो अब आपका ये वाला जो टू है इस टू के साथ कंपेयर कर रहा है। फर्स्ट को थर्ड से कंपेयर करेंगे तो मी सा का मी ना लो, यानी ये वाला जो मी है इस मी के साथ, तो आप कह सकते हैं कि टू की कोडिंग क्या हो जाएगी, टू की कोडिंग आपकी मी हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट को सेकंड से किया और फर्स्ट को थर्ड से किया, अब सेकंड को थर्ड से कीजिए, there where, go there where, to where are, तो आप कह सकते हैं कि ये वाला जो आपका वेयर है इस वेयर के साथ कंपेयर हो रहा है। अब सेकंड को थर्ड से के साथ कंपेयर कीजिए, सा की ना और मी ना लो, यानी ये वाला जो ना है इस ना के साथ आपका कंपेयर हो रहा है। तो आप कह सकते हैं कि जो वेयर है, वेयर की कोडिंग हो जाएगी ना, ठीक है। अब देखिए ऊपर फर्स्ट ये है आपका स्कूल, यहाँ पे सिर्फ स्कूल सिंगल बचा है और यहाँ पे का सिंगल बचा है, तो आप कह सकते हैं कि स्कूल की जो कोडिंग है वो का है। इधर देयर बचा है, देयर की कोडिंग क्या है वो की है, और इधर आर बचा है, आर की कोडिंग क्या है लो है। आप चाहें तो इनको लिख सकते हैं जिससे कि आपका इजी हो जाएगा क्वेश्चन। स्कूल, स्कूल की कोडिंग क्या हो गई सी ए, स्कूल की कोडिंग का हो गई, देयर की कोडिंग ये की हो गई, उसके बाद आर की कोडिंग ये आपकी लो हो गई। ये आपके पास आ, सारी कोडिंग आ गई हैं। अब स्कूल की कोडिंग बतानी है, स्कूल की कोडिंग क्या है सी ए, आंसर आ गया। दूसरा what is the coding of there are you, आपको क्या बताना है, देयर आर यू की कोडिंग बतानी है। देयर देखिए कहाँ पर है, देयर है की, देयर की हो गई की, आर की कोडिंग है लो, यू की कोडिंग क्या है, इसमें है कहीं पर यू नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यानी यू क्या हो जाएगा, यू आपके पास एक न्यू लेटर है, ये एक न्यू लेटर है और न्यू लेटर की न्यू ही कोडिंग होगी। इसकी कोडिंग क्या हो जाएगी, इसकी कोडिंग भी आपकी न्यू होगी।
जो आपका लेटर न्यू होता है उसकी कोडिंग भी न्यू होती है। यानी अब आपके पास ये तीन ऑप्शन दिए हैं, इन तीन ऑप्शन में से आप की और लो को ढूंढिए और उसके बाद एक नया नंबर देखिए, ठीक है। तो की और लो यहाँ पर है, यानी आपका ये हो सकता है, ये हो सकता है, की और लो यहाँ पर है, ये हो सकता है। इसमें आपका की और लो नहीं है, यानी ये तो आपका आंसर हो ही नहीं सकता, इसको हमने हटा दिया। उसके बाद देखते हैं फर्स्ट में की और लो और सा। अब सा देखिए, क्या किसी की कोडिंग है हमारे पास जो है या नहीं है। सा जो है गो की कोडिंग है, तो आपका फर्स्ट वाला आंसर नहीं है। की और लो था, ये मी देखिए, अब मी देखिए, मी किसकी कोडिंग है, मी टू की कोडिंग है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। आपको एक ऑप्शन और बनाना पड़ेगा, की लो, और इसमें आपका हो जाएगा हम्म, पाल कर लीजिए डबल ए, ठीक है। क्योंकि आपको देखना क्या है, आपको देखना यही है, क्वेश्चन समझ में आना चाहिए। इसमें मी हो गया और मी आपका टू को डिनोट कर रहा है, और हमारे पास यू है, यू इसमें कहीं नहीं है, यू न्यू लेटर है और न्यू लेटर की जो कोडिंग होती है वो न्यू ही होती है। अब हम देखते हैं की और लो, हमारा की और लो तो है, बट हमारा पा देखें। अब ये जो पी डबल ए है, पी डबल ए किसी की कोडिंग है नहीं है, यहाँ पर, यहाँ पर नहीं, किसी की भी कोडिंग नहीं है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर डी हो जाएगा। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, जो न्यू लेटर होता है उसकी कोडिंग भी आपकी न्यू ही होगी, ऑप्शन से नहीं उठाई जाएगी, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लीजिए ज़रा, उसके बाद हम एक क्वेश्चन और देखते हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं, और ये इस सेकंड टाइप का क्वेश्चन है। इसमें आपको क्या करना है, पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। यदि लाल का मतलब, अब आपको क्वेश्चन में मतलब दे सकता है या का अर्थ दे सकता है और अंग्रेजी में आपको मीन्स देगा, ठीक है ना। यदि लाल का मतलब पीला, पीले का मतलब नीला, नीले का मतलब नारंगी, नारंगी का मतलब हरा और हरा मतलब लाल, तब खुले आसमान का रंग आपको बताना है। आप जानते हैं खुले आसमान का रंग क्या होता है, नीला होता है, और नीला आपको ऑप्शन में देगा। अगर आप उसको लगाते हैं तो आपका क्वेश्चन जो है वो गलत हो जाएगा। हम समझते हैं कि हमें क्या लगाना होता है। आपके जो आंसर में जो आपका क्वेश्चन होगा उसमें ये सारी चीज़ें दी जाएंगी, या तो मतलब दे सकता है या का अर्थ दे सकता है। यदि लाल का अर्थ पीला, पीला का अर्थ नीला, इस तरीके से दे सकता है, ठीक है। यदि रेड मीन्स येलो, ठीक है, येलो मीन्स ब्लू, इस तरीके से आपको अंग्रेजी में क्वेश्चन देगा। मीन्स आपको नज़र में आ गया होगा, ठीक है ना, ये ऊपर हो गया था। तो चलिए क्वेश्चन में आपसे क्या पूछेगा, मतलब का अर्थ या मीन्स पूछेगा। इस तरह का क्वेश्चन जो भी आता है उनका आंसर आप यहाँ से दे सकते हैं। जिसमें मतलब हो या का अर्थ हो या मीन्स हो, वहाँ पर पहला मान्य होगा, बाकी सभी में बाद वाला मान्य होगा। पहला मान्य कैसे होगा, आपका आंसर क्या है, खुले आसमान का रंग आपका नीला होता है, नीला आपका ये रहा, और नीले के लिए क्योंकि क्वेश्चन में मतलब आया है, मतलब आया है तो नीले के लिए पहला मान्य होगा, और नीले के पहला कौन सा है, नीले से पहला है आपका पीला, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, पीला। ठीक है, एक बार और थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ क्वेश्चन क्या दिया है आपको। यदि लाल मतलब पीला, आपको क्वेश्चन में या तो मतलब देगा या का अर्थ देगा और अंग्रेजी में आपको मीन्स देगा। इस तरीके से अगर क्वेश्चन पूछता है तो आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर पहले वाला होगा, ये आप बात को ध्यान रखेंगे। बाकी कुछ भी आता है, बाकी कुछ भी आता है तो आपका बाद वाला आंसर होता है। ठीक है, क्योंकि खुले आसमान का रंग आपसे पूछा था वो नीला होता है और नीले के लिए जो पहला है वो पीला हो जाएगा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, वो पीला हो जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसी क्वेश्चन से मैं दूसरा आपको करके दिखाता हूँ, आपको उसमें चेंज क्या करना है। ये मतलब का अर्थ और मीन्स की जगह अगर मान लीजिए यदि लाल कहा जाए पीला और पीला कहा जाए नीला, नीला कहा जाए नारंगी, नारंगी कहा जाए हरा, हरा कहा जाए लाल, तब खुले आसमान का रंग क्या होगा। अब आपको क्या बताया कि अगर मतलब आ जाए या का अर्थ आ जाए तो उसमें पहला मान्य होगा, बाकी सभी में बाद वाला मान्य होगा। अब ये यहाँ पर क्या आया है, कहा जाए। जब आपका आया है कहा जाए तो खुले आसमान का रंग क्या होता है, नीला। अब नीला आया है तो बाद वाला मान्य होगा और ये नीला यहाँ पर पहला है और बाद वाला आपका क्या है, नारंगी। तो आपका आंसर क्या हो जाएगी, नारंगी। I hope आपको समझ में आया होगा कि इसमें आपके दो तरीके से क्वेश्चन आते हैं। पहले आता है जिसमें मतलब हो या का अर्थ हो, वहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो पहला होगा, ठीक है ना। तो आपने नीले के लिए पहला लगाया पीला और बाकी सभी में क्या होता है बाद वाला, तो नीले के लिए बाद वाला होता है नारंगी। तो ये आपके मिक्स्ड कोडिंग के क्वेश्चन हैं। ये ओल्ड पैटर्न से रिलेटेड जो भी मिक्स्ड कोडिंग के क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं। न्यू पैटर्न आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो बैंक में पूछे जाते हैं और बाकी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो आप सभी यहाँ तक जो मैंने कराया है कोडिंग और DECODING में उसको अच्छे से कर लीजिएगा। अगली क्लास में हम आपको अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ और CODING DECODING के प्रीवियस पेपर के क्वेश्चन का एक सेट कराएंगे, ठीक है। तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम आपको कराएंगे। तो आज के लिए क्लास में हम इतना ही रखते हैं इसको। तो हम आशा करते हैं कि आप हमारे youtube channel पर जो भी नए हैं वो सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करेंगे और कमेंट और लाइक ज़रूर कीजिएगा और घंटी बजाइए जिससे कि आने वाली जो भी नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो हमारे VAP STUDY youtube channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का हम फिर से अगली क्लास में स्वागत करेंगे। उसके लिए नमस्कार।